तो क्या आप भी थक चुकी है आप में चेहरे पर पड़े जिद्धी दाग धबेन जाईयां आक्ने माग जूरियों से और आपकी भी खौईश है कि आप क्या जो स्किन है वह फ्लॉलेस हो जाए वाइटन हो जाए स्मूथ हो जाए स्पॉर्ट लेस हो जाए और कॉरियन लोगों का यह कोजिशन होंगा को कॉकोनट ओयल को मोटनिक्ज है कि नहीं है और इसके लिए जो है ट्रेंशन ना ले वर्जिंग को कॉकोनट ओयल लेना है आपको वह आपके स्किन पर किसी भी तरह का इफेक्ट नहीं छोड़ता है यूज करने के बाद तो यह सूट्स अच्छा ग्लास ग्लो देगा आपके स्किन को कि आपको प्यार हो जागा इस रमेडी के साथ चलिए फटा फटा फट वीडियो में बढ़ते हैं आगे और जान लेते हैं कि हमारे आज की रमेडी क्या है कैसे बनानी है और इंग्रेंट का चाहिए हमें तो चलिए आगे बढ सब्सक्राइब करें लाइक करें बढ़ने दबाएं वीडियो नोटिफिक्शन तब पहुंचवाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं तो फ्रेंस मैंने अपने इंग्रेडियंट में यूज किया था और यहां मैंने पतंचली का वर्चिन और नाजिल ले लिया है आप देख सक खर्च आपको आपकर नहीं होता है इस्पेशल में तो यह मैं ले रही हूं यह देखिए मैंने कट कर लिया है और यह देखिए इतना जो है एनफ है आपको एक टीश्पून भरके आपको लेना है बाकी कॉफी का यूज हम लोग आगे कर लेंगे नेक्स्ट इसा कि मैंने आ कोनट ओईल भी बहुत माइने रखता है इस फेशल में हमारे लिए और एक लास्ट मैं ले रही हूं इसमें हनी हनी को नहीं भूल सकते दोनों तीनों के तीनों ही बहुत ही आमेजिंग थोड़ा समाने लिया है नाजिकल कॉम्बिनेशन है इन तीनों का और इसके साथ एक प पाफूर इंड मैंने बताया था वह है लेमन यहां मैंने हाफ लेमन लिया है ज्यादा नहीं लिया है और बस देखे कुछ बूंद ले रही हूं मैं 10-15 बूंद ले रही हूं और अब आपको कुछ नहीं करना इसके बीज निकाल दीजिए बहुत सारे लोगों का यहां कोश बाकि यह देखिए बहुत ही वंडर्फूल सा मिक्षर हमारा रेडी हो जाएगा और सारे स्किन की डर्ट गंद की ब्लॉक पोर्स हमारे जो है वो निकल जाएंगे स्किन टाइटन हो जाएगा ब्राइटन हो जाएगा स्किन लाइटिंग प्रपर्टित है इन सब में काफी स्किन हो जाएगा 100% ब्राइटर स्मूद शाइनियर टाइटन पोर्स रिड्यूस होंगे हमारे इससे तो यह हमारा पहला स्टेप है इस तरह से आप को कॉनेट ओल अगर अपने चारे पर लगाते हैं विल दू वांडर स्टु इसके इसके हमारा पहला इंग्रियंट जो है स सिर्ट लेटन पोफे करसे काक कर्ते हां रही पोलस ता भीड्यर चाहि ओंडर स्ट चरीह करते हैं श्च्री सब्सक्राइन खुलका हैं चाता हैं। तो फॉलेक्स का यह सब्सक्राइब TE-6109 तुप सब्सक्राइब canle लेना है और इसके बाद जो रिजल्ट आएगा ना वो माइन ब्लॉइंग आने वाला है तो देखिए मैं किसे से हलके हाथों से पर करनी है रगड़ना नहीं कि इसमें कॉफी भी है जो एक स्पेशल राइज होती है इस फिंगर से आपको अपने आई के अंडर में मसाज करना जिसे आपके जो आई बैक से जो डाक से वह भी स्वर्पी से बहुत अच्छे से चले आते हैं जहां भी डाक स्पोर्ट से आपके कॉरूर्थ पे लिप के कॉर्नर स्पे चिन के नीचे वह स में रॉकेट साइंस नहीं है तो हलके आते तो सब्सक्राइब में आपको मसाज करना है यह देखिए और यह स्किन पर तुरंत अब्जॉब होते चला जाएगा आपके इसे की नरिश्मेंट जो है पूरी खीचते जाएगी इसके नापकी और स्किन जबाब करोगे ना तो काफी मसाज क्रीम बनाया था कोको नाइस ओल के साथ उसका क्या वंडरफू लिजड़ आए यह चाहिन आपको मेंके से मेंगे फेशल से नहीं मिल सबती है जो सिर्फ यह मसाज से मिल गया है हमारा फॉर्स स्टेप तो कंप्रीट हो गया नए स्टेप के लिए हमने यह लिया काफी आपको फाइन ग्रानिल्स वाली लेनी है किसी भी ब्रांट का लें कोई शूनी है मैंने आप गुड़नेस का लिया था मैं स्टोर कर दिया है अभी मैं ले रही हूं और इंज पिल पाउडर बसके लाइट निक की बात हो रही है और और इंज पाउडर ना जाय तो कैस होगा तो यह औरेंज फिल पाउडर भरके मैंने डाल दिया इसमें 1 टी स्पून एंड साथ में हमने यह जो बचाया था कॉफी अरांड 1 टी स्पून यह भी मैंने इसमें आट कर दिया है थोड़ा सा लेमन मैं इसमें और आट कर रही हूं मतलब यह पूरा हाफ लेमन हमें कर लेना है दोनों स्टेप में और एट लास जो है सूपर इग्रीडियंट एक और मैं इसमें आट कर रही हूं वह है हमारा दही और यह घर की जमी हुई खट्टी दही लेनी है आपको बिल्कुल दही खट्टी होनी चाहिए दही में लाक्टी कासे होता है ब्लीचिंग प्र आप चाहें तो थोड़ा सा रोज वाटर या आप इसमें जो है प्लेइन वाटर आट कर सकते हैं पर दही जो है अपना फानी छोड़ देता है इसलिए आपको पहले अच्छे ते मिक्स कर लेना है ताकि इसमें जो लांस ना रहे तो यह देखिए फैंस हमारा अमेजिंग सस्क्रीन प्राइटनिंग टाइटनिंग पैक जो रेडी हो गया तो चलिए पटापर बढ़ते आगयो और अप्लाइट कर लेते हैं इस पैक को तो हमारा यह पैक रेडी हो गया है तो पहला एक रिंट में हमने यूज केते हैं मुल पिंग्मन्टेशन को और स्किन हमारी जो ब्राइटर दिखने लग जाता है नेक्स हमने इसमें यूज किया था औरेंज फिल पाउडर जो हूज सोर से विटामिन से का और जो हेल्प करता है आपके स्किन को ब्राइटन और लाइटन अप करने में नाच्रली यह आपके स्किन को ब्लीचिंग तय को अबर आपको ब्लीचिं और आपके स्किन को ब्लीचीं टेक्षर को इंप्रूव करता है लइटन डब करता है आपके says के लिय। है आपको मिलता है रग्र और ब्राइटर लोग इसमें हमने लेमन जूस भी यूज़ किया था यह स्टेप वन भी उसके लाइतिंग और ब्राइटिन फिट्रींग ब्लीचिंग एजन्ट होते हैं इसके जो बहुत एजल आउट कर लेते हैं और आपके स्पोर्ट तो जय वो ड पर हमारे इस वाइटनिंग ग्लास अगर चीव करना है आपको रेमेडी का दो और पूरे फेस में इवनली अप्लाइक कर दिया है और कोई भी फेस प्रैक में पूरा ड्राय आउट करके नहीं जो है भटाती हूं जो हमारे हाइप पॉइंट से हमारे जो लिप्स के कॉर्नर सो आप देख सकते हैं और यह सेकंड स्टेप जो है आड़ वांडर स्केन इसके बाद वो स्टेप करने के बाद यह स्टेप कर लेते हो ना तो हजारों का फीचल जो आपने करा रखा था उसका अभी ज्यादा डिज़ेट मिलेगा तो तो आस से दास मिट से सुखाएंगे तो यह देखिया फ्रेंड्स मेरा जो फेस है वो फेस पैक जो है ड्राय उट होने लगाया यह से स्पॉर्ट्स वजहां जाम ने बताया था टाइडन अप हो गया तो चली से रिमूफ कर लेते तो मैं इससे रोज वाटर स्प्रे यूज़ कर रही हूं पूरे फेस से में इस मदस्ते चैरे को पूरा डाब डाब करके गिला कर लें और उसके बाद सब्सक्राइब में जो है आप इससे उतारे आपको रगणा नहीं है फ्रिक्शन नहीं होने चीए अगर फ्रिक्शन होगा तो वहां रिंकल्स फॉमेशन हो जाएंगे इसलिए धीरे-धीरे करना है अरफास साथ मैं मुझे फीर हुआ था कि और भी वाटर यूज करते हो तो तो में घ। चाहरी कर रहे हो रहा है तो मिंधा से प्रेक्राहिए और रिंकल्स Muy Both जाबते हैं इससे अपको मसाज कर लेना किसी भी फेस पैक को आप ऐसे ही उतारेंगे चाहिए वो कोई भी फेस पैक को कम्प्लीट ड्यॉट करके आपको रगरते वह नहीं उतारना है तो पूरा मसाज मैंन अच्छे से कर लिया आप देखिए आप मैं देख आपको थोड़ा सा दिखाती हूँ यह देखिए स्पूम से वैसे ग्लो देखिए आप एक अजीब सा ग्लो है ऐससे पहुँ लाइट पड़ रहा हो बहुत जादा और मैं इससे जो है आपको इससे भी आपको दिखाऊंगे यह देखिए ग्लो देखके जो खुसी मिली है ना मुझे चलिए वाइप पर कर आपको दिखाते हैं तो यह देखिए फ्रैंड्स मैंने अभी अपना पेश वास किया और शाइन देखिए क्या माशालला ग्लो है शाइन है इसके इसके इन टाइटन नहीं पड़ेगी और आप देख सब तो पूरा स्किन मेरा गिला है मैं अभी जस्ट मैंने वाइप आउट भी नहीं किया है मैं टावल से आपको अपने सामने वाइप करकर दिखा रही हूं ताकि यह ना लगेगी कोई मेक अप किया हुआ है स्केन पर तो यह देखिए बिल्कुल बिल्कुल ही स्मूध स्केन सॉफ्ट और एवन हो गया है वोट अब ही ना मैं कर रही हूं तो यह देखिए कहीं कहीं से कलें आ रहा है तो कि इसके बात मुझे बात ही लेनी है यह वीडियो मैं करके बात वैसे भी दूगी अगर तो और भी कहीं थोड़ा बहुत अब ही है तो बिल्कुल अच्छे सा निकल आएगा वाशा तो पेस्पे नहीं दिख रहा अभी मुझे लगे इट डूस मैचिक ट्यूर स्किन आप देख सकते हैं आप देखिए यह क्या ग्लो आया है वंडर्फुल लो आया है और विताउट मेक आप आइम लुकिं सो देख लो क्या वंडर्फुल रिजल्ट आया है और ग्लो इस अमेजिंग तो जैसा कि मैंने इस वीडियो के साटिंग हो था कि यह बस आप कर लें मतलब नार्यल तेल में आप यह मिला कर बस लगा लेते हैं तो आपकी स्किन जो है वो बीस साल जादा जबा दिखेगी अगर आप पचास की हैं चालीस की हैं तो वो बीस साल वाला जो आपके स्किन पर टाइटन जो है वो दिखने लगेगा रफनेस कतम हो जाएगा स्किन का ग्लोख बिलकुल जो है निखर कर आएगा आप देखिए कितना स्मूथ सॉफ्ट शाइनी लग रहा है स्किन और कितना प्या कोफी कोफी बहुत बहुत ही अच्छा है और सिफ एक्सफोलेटर नहीं है इसमें बहुत पूर माउंट में अंटी ऑक्सिंट होता है जो आपके स्किन के ब्लाइट साकुलेशन को रिजनरेट करते हैं बढ़ाते हैं और अगर ब्लाइट साकुलेशन पर साज कित्रू है तो फ्रेंट्स आप देख सकते हो लाइब रिजल्ट यह गलो आया है तो आपको मेरा आज का यह रेमेडी अच्छा लगा हो और अगर आपको मेरा आज के रेमेडी अच्छा लगा तो फड़ाफट में चैनल करते हैं सब्सक्राइब बटन दबाएं तक वीडियो नोटि करें and as I always say stay connected with me do subscribe my channel दब दक के लिए stay healthy be happy good day bye bye see you in the next video